वाला वो कोश्चन तना उसका सलूशन लिखवाने के लिए एक से ज़्यादा सलूशन मिल लाए थे ना तो आज आप लोग सीख जाएंगे कब एक से ज़्यादा सलूशन मिलेगे कब unique solution मिलेगा कब solution मिलेगा ही नहीं और कब solution unmounded होगा देखो चार तरह के solution वीडियो रिकाड हो रहा ना देखो जो भी LPP दिया रहेगा उसमें चार तरह के solution मिल सकते हैं पहला या तो solution मिलेगा unique solution या तो एक से ज़्यादा solution मिलेगा ठीक है और या तो solution मिलेंगे ही नहीं तो ऐसा question करवाद दिये हैं कि जिसमें solution ना मिले और ऐसा case चौथा हैगा solution मिलेगा और कैसा होगा unbounded feasible solution मतलब वो जो region होगा feasible region होगा unbounded तो Z की value क्या होती जाएगी बढ़ती जाएगी तो उस case में जो solution होगा वो कैसा होगा unbounded solution ठीक है तो कौन-कौन से solution unique solution उसी बोलते हो optimal solution और जब एक से जादा solution मिलने लगे तो उस case में alternative optima बोलते हैं क्या बोलते हैं alternative optima और अगर जो no solution तो no feasible solution और unbounded हो जाए तो उस case में unbounded solution ठीक है आज कुछ हम लोग जो अभी तक है हम लोग corner point method पढ़ रहे थे क्या पढ़ रहे थे corner point method कि कोई भी अगर inequality दिया रहे कोई भी LPP दिया रहे तो सारे उसको पहले equation में convert करके हम लोग line जो मिलती थी उसको plot करते थे फिर region ढूटते थे feasible region का ऐसा set मिलता था convex set convex set के सारे corner point रूटते थे और उस point पे हम लोग z की value निकालते थे तो z की maximum या minimum value मिलती थी तो उस पे हम लोग देखते थे कि किस point पे z की optimum value मिल ले है वो point उसका LPP का क्या होता था solution होता था तो इस method को corner point method होते है एक और method है ISO profit वो बताते हैं वो होता क्या है ठीक है देखना देंसे जैसे वही question है लिखो तुम लोग exceptional case अब आज some exceptional cases define कर दे रहे हैं ISO profit और ISO cast method देखना द्यान से होता क्या है ISO profit और ISO cast method देखना थियोरी बहुत बड़ा है थियोरी से हम लोग को नहीं मतलब हम लोग डारेक्ट question करेंगी इस पर ठीक है question समझ में आएगा थियोरी लिखने का कोई ज़रूरन नहीं है question इसका बहुत ही आसानी से हो जाएगा सबसे पहले देखो ध्यान से एक question लिख रहे है solve the linear programming problem देखना ध्यान से solve जो question है उसके लिख थोड़ा से जगा छोड़ो यह आइछो प्रोफिट पढ़ाएंगे ना तो उस case में वहां आम डिफाइंड कराएंगे solve the linear programming problem बस दो तीन लाइन solve the linear programming problem ठीक है और प्रोब्लम क्या दिया है देखना ध्यान से reference mukकele धिया देखना से ली आग देखना गंत देखना घश पर का देखना açıl देखना देखना नहां चरब्लत देखने डर देखना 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 लाग क下 lived प्रोड़ो प्रोड च्टवाम जाम सेवर्च कॉर में जागज़ना छेश वर जेखना चर देखना τις individ तो greater than zero ठीक है यह question आप लोग किये है corner point method से same question किये है किसे corner point method से आज हम लोग isoprofit या isocost method देखेंगे ठीक है देखो होता क्या है in general पहले बता दे रहे है जब भी इस method से यह method और वो दोनों method में देखना तुम लोग में जो भी सही रहेगेगा अगर जो ऐसा दिया रहाएगा solve the linear programming problem तो आप चाहिए corner point method लगाएगे चाहिए isoprofit method जो बताने वाले हैं और ऐसे दिया रहाएगा solve the LPP by graphical method method तब भी आप कोई में लगा सकते हैं graphically तो दोनों देखा जाएगा लेकिन उसमें आप free है या तो corner point method corner point ढूड़िए या तो isoprofit method ठीक है बहुत आसान है दोनों easy है तो इस method में सबसे पहले सेम इस्टेप हम लोग लिखेंगे जैसे पिछले आप लिखते थे उसमें corner point ढूड़िए इसमें corner point ढूड़िए इसमें क्या करना है सबसे पहले देखो solution है सबसे पहले जो दिखना जान से हम लोग पहले क्या करेंगे पहले सारे inequality है उसको चेंज करेंगे किसमें as a equation में और second step में क्या करेंगे line plot कर लेंगे plot कर लेंगे कोई दिकत third step में देखना first step में on changing all inequality as in a equation तो क्या मिलेगा जी 2x1 plus x2 equal to 104 equation first और यह क्या होगा x1 plus 2x2 equal to 76 यह दो equation मिले कोई दिकत आप देखना दियान से इनका line plot कर रहा है second step में second step में हम लोग क्या करेंगे line plot करेंगे ठीक है line plot करेंगे तो आप लोग देखे थे line plot किये थे तो क्या मिला था इसको ऐसे देखना दियान से इसको intercept form में बनाना तो यह क्या होगा पहला ला x1 upon 52 plus x2 upon 104 equal to 1 अरे 104 से divide कर दिये हैं तो intercept form में और यह वाला क्या होगा जी और यह क्या होगा तो यह कहां कट करेगा x1 को 52 पे और यह कहां 104 पे और यह कहां कट करेगा 76 और यह 38 पे ठीक है तेखना ज्यान से तो हम लोग क्या अंतर आप क्या करें 1010 का गैप कर रहा है ठीक है तो यह जिरो यह सपोज कर लो एक्ष्लिए फीगर बने गए नहीं सुम्हां कि मिटाना पड़ेगा तुम लोग इतना लिखो आइसो प्रोफिट वाले में थट से करने जा रहा है ठीक है उसमें बस होता क्या वो चीज बता रहे है इसको मिटा दें लिख लो लिख लो लो लोग है मिटाए जी चलो फर्स्ट इस्टेम में लिखेंगे on changing all inequality as in a equation उसके बादे second इस्टेम में लिखेंगे plotting all equation in x1 x2 plane x1 x2 plane उस case में देखेंगे द्यान से देखना द्यान से अगर ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरलल है मिल नहीं रही है तो इस case में देखना द्यान से पड़े हो क्या होगा no solution कोई solution मिलेगा जैसे पड़े थे और ये दोनों क्या होगा intersect कर जाएगा तो जिस point पे intersect करेगा उस case में क्या मिलेगा unique solution intersect कर जाएगा और कोई एक line है इसी पे दूसरा line लाइग कर दे तो उस case में क्या होगा infinite solution अरे भाई देखो हर एक point पे intersect कर रहा है मतलब अगर देखा जाएग पूरा जैसे एक line है और दूसरा line का equation इसी पे लाई कर जाए पूरा तो इस case में कैसा solution होगा infinite पड़े हो ना inter में ये जब एक दूसरे के parallel हो और ये क्या होगा कॉन साइड कर रहा है मतलब दोनों एक ही पे कॉन साइड कर जारा line कॉन साइड जब कर जाएगा तो उस case में infinite parallel है तो उस case में no और intersect करेगा तो unique solution same concept है ये अब ऐसे भी देखो दो line का equation निकालना है एक line ये है L1 और एक line L2 है कोई दिक्कत अगर L1 L2 एक point पे cut करेंगे मतलब यही point इसको भी satisfied करेगा line को यही point इसको भी satisfied करेगा तो इस case में क्या होगा unique solution ही कोई दिक्कत और अगर जो L1 इसी ये लाई कर गया और L2 भी इसी पे लाई कर गया मतलब हर एक point मिल गया क्यों तो L1 का हर एक point L2 हो जाएगा तो यह पुरा line का point एक दूसरे को satisfied करेगा तो इस case में कितने infinite solution और माल लो L1 है यह L2 ये है इस case में आपको point मिलेंगे इंदोनों में नहीं ना तो उस case में का जागा नो solution ठीक है देखना नहीं से अब हम लोग प्लाट कर रहा है यह माल लो यह 0 होगा यह माल लो कहीं 10 होगा यह क्या होगा 20 और यह क्या होगा जी 30 40 50 यह क्या होगा X1 और यह क्या होगा X2 यह क्या होगा 10 इसको 20 रख कर दे क्या 20 20 कर दे रहे हैं लो 20 चलो 10 ही कर दे रहे हैं लो 10 20 30 40 50 60 तबढ़ा इसको बढ़ा दिया जाए 104 भी आ रहा है क्या 104 भी आ रहा है 20 कर दे रहे हैं 20 40 60 80 और यह क्या होगा 100 और यह क्या होगा 100 120 120 ठीक है 120 76 आ रहा है? नहीं सही है तो लोग कुछ कम कर दे रहे हैं इसको थोड़ा सा ऐसे गैपिंग इधार देखो लोग बराबर कर दे रहे हैं दोनों दोनों 20 20 20 20 20 40 60 100 80 60 और 100 होगा? देखो पहला बाला लाइन चो होगा वो क्या होगा जी? तुम लोग देखो पहला बाला लाइन क्या है रहा है? एक्स वन अपान 52 प्लस एक्स टू अपान 104 इक्वल टू 1 तो ये क्या हो रहा? 52 पे कट करेगा 52 कहा होगा? ये 50 होगा क्यों? और ये दो ऐसे बढ़ादर मालों ये 52 हो गया वह दिक्कत फाइफ हो गया फूर मालों ये हाँ मिला लो ठीक है? कोई दिक्कत किसी को? आप देखना द्यान से मालों दूसरा लाइन कौन सा है? एक्स वन प्लस 2 एक्स टू इक्वल टू 76 तो एक्स वन अपान 76 प्लस एक्स टू अपान 38 वन तो ये 76 कहा होगा जी? ये यह कहीं होगा ना? अरे भाई ये बीच में 70 होगा? अरे भाई लो अब सही है? और आगे हो जागा चलो कोई बादने 38 थर्टी एट कहा होगा? चारीज के पैले ये माल लो ठीक है? ये ही मिलेगा ना? हाँ, सही है चलो, ठीक है? अब देखना न्यान से इन दोनों में जो आप लोगा इनिक्वालेटी था? इनिक्वालेटी था क्या था? X1 प्लस 2X2 था क्या जे? लैस था जिरो जिरो देखो जिरो जिरो रखोगे तो satisfied करेगा न तो किया मिलेगा origin की और solution कोई दिक्कत तो ये दोनों origin की और solution देगा देखना नियांसे तो a b और ये origin तो common region क्या होगा लेकिन हम लोग देखो corner point method से नहीं कर रहा है कौन सा method से करेंगे iso profit method ठीक है देखना ये point होगा चलो अब देखो जो objective function दिया है क्या दिया है z z equal to क्या दिया जी plus 11 x2 तो जब भी iso profit वाले case में देखा जाए तो objective function को क्या कर दो equal to 0 रख दो हमेजा क्या करना है 0 put करना है तो 6 x1 plus 11 x2 equal to क्या होगा 0 तो x1 6 x1 equal to क्या होगा minus 11 x2 तो x1 upon x2 की वालू क्या होगी देखना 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 द्यांसे क्या करना है कि यह क्या बताएगा कि x1 minus 11 यूनिट चलेगा तो minus 11 का पीशे देखो तो कोई भी देखो अगर जो यहाँ से इस्टार्ट करो आपलोग मानो यह 20 का गया द्याप मालों लेलियो तो 11 कई यहां होगा होगा कि नहीं होगा अरे माई-1 minus 11 चलेखना है ठीक है कि यहाँ x1 कहां चलेखना है minus 11 तो देखो minus 11 मालों इधर कि यह मालो माइनस 20 है तो माइनस 11 कहीं होगा यहां कहीं होगा होगा कि नहीं को दिकत अब देखो X1 का कितना चलना है जी X2 6 प्लस 6 तो कहां उपर चलेंगे तो 6 यहां 10 होगा और यह क्या होगा 6 यहीं कहीं होगा तो देखना झांसे यह चले न हम यह वाला कहां चलेंगे 6 और यह वाला कहां चले माइनस 11 तो एक constant लगा देते हैं आइसो प्रोफिट एक constant माल लेते हैं कि X1 बराबर है हम माइनस 11 के X2 बराबर 6 के कोई भी एक constant लिख देते हैं तो आप चाय लिखे, चाय ना लिखे, उसे कोई फरक नहीं पड़ता, ये 6 के, मतलब 11 के यूनिट्स चले, और यहाँ 6 के यूनिट्स, ठीक है, अब देखो, इसको मिलाने वाला, ये मिला, अब ये पॉइंट मिला ना दोनों का, अब इसको ओरिजिन से पास कराओ, पास कराओ, करा दिये, ओरिजिन से ये पास करेगा कि नहीं, ये लाइन है, अरे भाई, ये लाइन पास कराओ, दिये कि नहीं, ठीक है, अब इसके पैरलल लाइन खीचते जाओ, इसके पैरलल लाइन खीचते जाओ, ऐसे, कहीं भी खीचो, माल लो इसके पैरलल ये हुआ, तो इसके पैरलल जब लाइन खीचोगे तो यही एक ही पॉइंट मिलेगा खाली कट करेगा देखो कट करना एक मिनिट देखना ध्यान से कोई भी इसके पैरलल लाइन खीचोगे तो एक ही पॉइंट पे कट करेगा एक ही कार्नर पॉइंट पे ये वाले पॉइंट, अरे पैरलल खीचो बनना नहीं है, तो अगर देखना ज्यान से, ये पैरलल खीचोगे, देखो, कई भी पैरलल खीचोगे, तो इसी पॉइंट पे जाके वो कट करेगा, ऐसे तो पैरलल लाइन होगा नहीं, इसके पैरलल क्या होगा, ऐसे होगा, अरे भ की बिस ilsन को बोलते हैं आई सो प्रॉफिट line क्या बोलते हैं आई सो प्रोफिट अगर यह पै Designer कीच रहा है और दो एक पॉइंट पे कट करता है यहां आ पोइंट पे एक माल इंपा रेड्र करता है तो उस केस में क्या होगा और स्थालूर्शन अगर ये फ्रीजवर डीजन वाला ला लाइन को अगार लोग लोग पैरललाइन बूरे programmer करें और इस मी के पैर्लल जो पूरे उसका में क्योехा इंफाइन एंदिए लेकिन इसा कोई लाइन मिलेगा कि इस ही पे आज ये नहीं ना तो देखो जया फिग बना नहीं है इसका जाब भी पारलल लेंगे असके तो एक ही पॉइंट मिलेगा ये वाला और यही को इते ब्लिगसेथी बड़े सकते मरफ ज्रीद दो यहां से बना लो जो पूछाना लो वे पूछा मैं पूछा मैंसिमम भाय लो पूछाना मैंसिमम भाय लो पूछाना मैक्सिमम यह वाला लाइन मैक्सिमम लाइन होगा तो मैक्सिमम वाले लाइन पर देखेंगे किस जगह कट करना मैक्सिमम वाले रिजन पर इधर देखो मालो अगर जो हम यह ट्रा करें तो हमसे इससे कोई मतलम नहीं वहीं हो पॉपर वाला देखना मैक्सिमम वाइड वाली पूछा मीनिमम होता तरण क discomfort करेंगा खाली एक पॉइंट में उसक्ष में उनेक सालूसन न यह बताएगा लाइन यह वाला लाइन यह लाइन For Maximum of Z अगर यह इस प्रो प्रोफित लाइन पर मैँचैनल पूरा बढुग जो ऐसे ही प्रोफित लाइन है तो पूरा फ्रो इसके सिघनल्म मिल जाता है तो हम तो कहेंगे कि तुम लोग कॉर्णर पॉइंट वाला ज्यादा अप्लाई करना क्योंकि आइसो प्रॉफिट लाइन वाले में एक्जेक्ट ग्राफ चाहिए एक्जेक्ट ग्राफ रहेगा तब ही काम चलेगा इधर देखो यह जो यूनिट से ले रहे है न तो जरूरी नहीं कि हम यह इधर का देखे ले यह जो यूनिट ले रहे हैं x1 equal to minus 11k x2 यह हम one unit से भी लेके चला है मतलब one one माइनस 11 के यहां इधर भी आ सकता है इधर भी आ सकता है मतलब माइनस 11 के तो इधर आएगा और 6 के यहां कहीं भी आएगा ठीक है लिख लो करते चलो कहां पड़ेगा बता और उपर करेंगे यहां बता और यहां करेंगे हुआ हए यह वाला नहीं यह तो वाला तो इग्ज eff High searching हुआ हम यह तो कह रहे हैं हम यह यह हैं हम को इधर देखो एसे मैं लोग माइनस 11 के हममें आशाय से ऐसे मान कर चलें यह माइनसаний के यह माइनस है यह माइनस के है तो इंट्स हम यह कह आइसो प्रोफिट लाईने अलजद क्या देगा मैक्सिमम वैलू और यह क्या दीगा जी 44 कितना आया था 16 44 आया था क्या था तो लोग निकालेगो इंटर्सेक्शन पॉइंट 44 16 आया होगा तो उस केस में हम लोग को चयक नई करना पड़ता है maximum value उस case में डारेक्ट यही point आपको optimum solution दे देगा, ठीक है? आपकोैंट इस question को कराने के लिए some exceptional cases जो define कराना है आज उसी को लिए बताया गया है अभी बता देते हैं हो ठीक है अभी इस पर और question कराएंगे पहले हम लोग आते हैं some exceptional cases पर तीन बचा है कहां वो तो अभी खाली एक ही है मतलब उसमें same same उसको लिखपा नहीं है solution ठीक है अभी जब एक question कराएंगे तो clear हो जाएगा मिटाएं जी वो question इसलिए कराया थे कि कुछ exceptional case आ जा रहा है जैसे हम लोग पढ़े थे क्या subtle point method तो देख रहे हैं थे कि यह question ऐसा आ जा रहा है जिए subtle point से नहीं करेगा तो उसके लिए आगे method तो वो question कल जो उस दिन कराया गया था उसका मतलब क्या है कि उसमें भी कुछ exceptional case है तो वही आज क्या exceptional cases कुछ discussion करेंगे लिख लोग और यह जो ISO profit line यह जो center से पास हो र जाले बता रहा है इसलिए graph paper में करना है नहीं तो मान लो अगर यह parallel भाई कहीं थोड़ा इधर उदर होगा तो question गलत हो जाएगा तुरंत graph गलत हो जाएगा corner point वाले में क्या था उसमें थोड़ा अगर जो graph इधर उदर होता तब भी solution मिल जाता था इसमें नहीं है इसमें एकदम exact graph जब तुम लोग exact graph बनाओगी ना तो parallel ड्रा करोगी तो यह जो यह line देगा maximum value object खाली यही इसी point पे मिलेगा ही next हम तो कहेंगे कि मत करना वही corner point वाला वही आता है कोई बैसा question नहीं आएगा आराम से तर लोग है इधर देख अभी इसमें दो question और भी करा देंगे तो तुम लोग को clear हो जाएगा कोई दिकने यह भी बहुत आसा नहीं बहुत आसा नहीं देखना इमिटाएं चलो तो अब क्या करेंगे अभी इसके लिखवा भी देंगे हम डिटेल बस हम थोड़ा सा आइसो प्रोफिट और आइसो हां हां बट इसके अगार्डिंग कैसे क्या होता हो हम question क्यों अच्छा नए ने जट की बैलो नहीं निकालेंगे उसमें वह तो ढार्ट को माइकसिम ुदेगा नखश्कसिम में है मैक्सिमम डिलफ तब कट कर रहा है देखो जो लिखवा थे बनाये थे ऊपर यही था ना ऐसे कुछ रिजन तो मैक्सिमम जो डिल्फ इसे बताया थे ना मैक्सिमूम लाइन होगा पर जट के लिए तो किस पॉइंट पर एक पॉइंट पर कर रहा था तो वही उस केस में उसका आप्टिमल सलूशन देखो कोई दिखकर ना आइसो प्रोफिट के पूरा कराएंगे बस आइसो प्रोफिट होता क्या है यह समझ गया है कि एक अब्जेक्टिफ फंक्शन को जीरो पूट करना है वहां से एक सोन एक स्टू का रेशियो लेना है कुछ कॉंटिटी मिलेगी वो देखना है कि सेंटर से पास कराना और उसके पैरलल लाइन खीचना है ठीक पहला पहला अल्टरनेटिव और आप्टिमों अगरे अगरे पूरा डिटेल में कराएंगे अब यहां से तुम लोग सीख जाओगे ठीक है यह होता क्या है कि जब कोई भी अब्जेक्टिव फॉंक्शन कॉर्णन पॉइंट पे हम वैलू ढूटनने लगे वो दो या दो से अधिक वैलू पे मैक्सिमूम मिलने लगे मालो जड़ पे दो पॉइंट ऐसा मिल गया कि ज उसके समें दो सलुक्शन मिलेंगे तो बहुत सारे ऐसे भी तीन तीन पोइंट ए đến 4 पोइंट तो ऐसे केस हैंज में अगर एक से जादा सलुचन मिले तो उसके समें हम लोग सलुचन को क्या क्या बोलेंगे alternative optima जैसे optimal solution बोले थे optimal solution मतलब क्या unique solution तो इस case में क्या बोलेंगे alternative optima तो लिखो when when the objective function when the objective function is parallel to a binding constraint में और आज तुम लोग को हम problem देख के ही बता देंगे कि तुम लोग को problem देखके ही तुम लोग को infinite solution और सब्सक्राइब नहीं तुम लोग को इस question देखने के बाद पता लग जाएगा कि कहा किस में एक solution मिलेगा ठीक है question देख लोगे आराम से अब पता कर लोगे चलो हाँ लिखो when the objective function is parallel to a binding constant constant हो गया that is a constant bracket में लिखना that is a constant that is a constant that is a constant that is a constant हो गया फिर लिखो that is satisfied that is satisfied as an equation as an equation by the optimal solution as an equation by the optimal solution by the optimal solution हो गया फिर ब्रेकट बन कर ले ना the objective function will assume the objective function will assume the same optimum value will assume the same optimum value at more than one solution point okay we'll assume the same optimum value at more than one solution point हो गया है for this reason they are called alternative optima for this reason they are called alternative optima question देखो सम्झा दे रहे हैं क्या लिखवाए है use graphical method to solve the LPP maximize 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 z equal to 2x1 plus 4x2 x1 plus 2x2 x1 plus x2 dot दिया है क्या जी सही है देखो कहे रहा है कि जब किसी भी problem में जो objective function दिया हो वो constraints के parallel हो जाए parallel मतलब समझ रहे है दो line parallel कब होता जैसे ax plus by plus c1 equal to a2 ax plus c2 equal to 0 जब a1 upon a2 value क्या हो समझ में आया समझ में आया हां नहीं a1 b1 उसकेस में बताएंगे पहले यह देखो a1 upon a2 b1 upon b2 ठीक है देखना नहीं से इसमें आपनों प्लेट्रिक जोचो कोई ऐसा constant है जो objective function के parallel दिख रहा है इसमें 2 से multiply करो तो क्या आएगा जी 2x1 plus 4x2 plus 10 equal to 10 less इसको equation मनाएंगे equation form में लिखेंगे तो क्या आएगा x1 plus 2x2 equal to 5 step first में इसमें 2 से multiply करो तो क्या आएगा जी 2x1 plus 4x2 equal to 5 10 ये देखो ये देखो दोनों सेम मिल गया ना that means parallel या ऐसे चप कर लो 2 upon 1 equal to 4 upon ये true है ना तो ये वाला ये वाला parallel होंगे कि नहीं तो जब parallel होंगे that means क्या होगा alternative solution अरे वो parallel नहीं लाइन वाला कि no solution यहां हम कह रहा है कि जब कोई objective function किसी constant के parallel हो जाए तो उस case में हम लोग को infinite solution एक से ज्यादा solution मिलेंगे और कैसे मिलेंगे कितने infinite solution देखना कैसे यह question करते हैं तो तुम लोग पैलल अब चेक कर लोगे न कहां पैलल है कहां नहीं है ठीक है बस चलो इसको solve करेंगे तो सबसे पहले step first solution step first में क्या करेंगे on changing all inequality step first on changing all inequalities in equation we get क्या मिलेगा जी x1 plus 2x2 equal to 5 x1 plus x2 equal to 4 equation number first equation number second लिखो फिर step second लिखो लिखोआप लिखोए लिए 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 इसको बीटा है अब हम लोग क्या करेंगे इस्टे सेकेंड में प्लाटिंग आल इक्वेशन प्लाट करेंगे प्लाटिंग आल कॉंस्टेंड तो तुम लोग अपने अक्वार्डिंग ग्राप प्लाट करी सकते हो सब सीक गया हो दो इक्वेशन मिला एकउन कौन साच है एक्स वन प्लास टू एक्स टू इक्ववल तू पाइः और एक्स वन प्लास एक्स टू इक्वाल तू फ सॉर देको इस केहस में जब एक्वन जिरू रखेंगे तो क्या होगा x2 की बाइलू क्या आएगे? 5 by 2 तो 0 और ये क्या होगा? या ऐसे इसको मना दो आए x1 by 5 plus x2 5 by कोई दिक्कत? equal to 1 और ये क्या होगा? x1 by 4 plus x2 by 4 equal to 1 चलो ये मालो 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ठीक है? देखना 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 से पहला वाला कौन सा पॉइंट मे लेगा? 5 और क्या होगा? 4 पॉइंट sorry 2 पॉइंट तेखना तो 5 ये पॉइंट होगा और 2.5 यहां कहीं होगा की नहीं? मिला लो इद दोनों को ठीक है? ठीकना एक्जेक्ट ग्राप महीं मनेगा लेकिन ग्राप पेपर पे इबन पाएगा तुम लोग कोशिस करना और दूसरा क्या होगा जी? फोर फोर पे नहीं? ये पॉइंट होगा और ये पॉइंट होगा कोई दिक्कत? अरे ये तो ज्यादा ठेड़ा हो जाना मिलगे कि नहीं हमको? आप देखो दोनों कॉंस्टेंट क्या होंगे? जीरो को सतिस्टाइट करना है तो सलूसन कहां देंगे? जीरो की और ना? ये भी जो सलूसन होगा इसका जीरो की टू अट्स होगा और इसका? होगा कि नहीं? जीरो क्हिशेंट क्या होगा इसकेश का यह होगा? अब आप देखना नहीं देखना नहीं होगा? यह होगा ठीक है हाँ कॉमल फिजिबल रिज़न इन्दोनु सेड़ेड रिज़न हुई है देखना नहीं से अब फिर क्या करेंगे हम लोग नेक्स्ट आइसो प्रोफिट वाला क्या करेंगे अब्जेक्टिफ फंक्शन क्या दिया था जी अब्जेक्टिफ फंक्शन दिया था पहले इतना लिख लो इसको कॉर्णर पॉइंट से भी बताते है और पहले अब्जेक्टिफ फंक्शन से तो इसका एक्स्ट्रीम पॉइंट क्या होगा पहला यह जीरो जीरो और यह क्या होगा 4, 0 और ये क्या है या ये कोई पॉइंट आया होगा क्या होगा 3, 1 ये माल लो नाम दे दे रहे है O, A ये B और ये माल लो C ठीक है तो C का कोईटिनेट क्या होगा 0, 3 0, 5 नहीं ये 2.5 है भाई 0, 2.5 ठीक है देखना द्यान से इस केस में अब्जेक्टिफ फंक्शन क्या दिया था अब्जेक्टिफ फंक्शन Z इक्वाल टू क्या दिया है 2X1 प्लस 4X2 ठीक है इसको मिटा है A वाला उपर आला अब हम लोग क्या पॉड़ता है एक्स्ट्रीम पॉइंट ढूटते है स्ट्रीम पॉइंट कैसे पहले लिखवा चुक है वीडियो लेक्शर में सब लोगी स्ट्रीम पॉइंट क्या होंगे 00403,1 है यह 3,1 है और क्या है 02 पॉइंट इस पे Z की वैलू चेक करो चलो देखो एक्स्ट्रीम पॉइंट E X T R E M E एक्स्ट्रीम पॉइंट X1 X2 और वैलू अप Z Z इक्वल टू क्या होगा 2 X1 प्लस 4 X2 इस पे जो वैलू होगी Z की यह क्या एक्स्ट्रीम पॉइंट आया O A B C यह क्या होगा 00 यह क्या होगा 4,0 और यह क्या होगा 3,1 और यह क्या होगा 02.5 तो वैलू क्या आएगी इस पे इस पे Z की वैलू क्या आएगी 0 आएगी इस पे क्या आएगी 8 और इस पे क्या आएगी 10 और इस पे क्या आएगी देखो दो maximum पूछा ना जेड मैक्स तो दो point maximum मिल जा रहे ना तो दो solution मतलब मिल जाएंगे तब वही अब इस के लिए हम लोग क्या करेंगे अब आइसो प्रोफिट वाला आप समझ मैं यहां से यहां से नहीं यहां से आइस प्रोफिट लगा सकते हैं मतलब exceptional case आगे हैं ना यहां से भी देख लिए कि दो point ऐसा मिल गया कि जिस पे maximum value आ रहे ठीक है तो इस इस case में देखा जाएगा जब दो point में तो और भी बहुत सारे ऐसे point रहेंगे जिस पर 10 आएगा और भी बहुत सारे point ऐसे हैं जिस पर value 10 आएगे तो उस case में कितने solution हो जाएगे बहुत सारे solution तो इस case में आएसे solution को क्या बोलेंगे alternative optima ठीक है यह तो बाई corner point से देख लिए अब isoprofit वाले से देखो इधर देखो corner point वाले से समझ में आ गया ना कि दो से तीन solution में लेंगे तो उस case में क्या होगा इसके पास alternative optima अब देखो isoprofit वाला objective function क्या है z equal to 0 रखो यहाँ put put z equal to 0 that means क्या होगा जी 2x1 plus 4x2 equal to 0 तो x1 equal to क्या होगा minus 4 upon 2 x2 तो x1 equal to क्या होगा minus 2 x1 upon x2 ठीक है तो minus 2 को 2y1 लिख सकते है तो x1 कितना unit चलना है माइनस माल लो एक constant 2 के unit चलना है और x1 कहां चलना है के unit को दिकत और ऐसे भी x1 तीछे इधर देखना द्यां से कितना नहीं यूनिक कहां आ रहा अभी देखना द्यां से अभी रूखो तो minus 2 कहां होगा यहाँ होगा न मालो यह मालो यह minus 1 minus 2 के यहां चलना को धिकत तो minus 2 के यह ऐसे मालो इसको आसदर कर रहा है और वन तो यह होगा ना तो इस केस में यह मालो 1k होगा और यह माइनस 2 के अब इसको औरिजन पे सिफ्ट करो ओक वाओ अब इसके पैरलल खिशते जाओ खिशते जाओ खिशते जाओ तो देखो इसके पैरलल वाला एक बार यही पूरा लाइन मिल जाएगा कि नहीं पूरा यह जो पैरलल आईसोफित लाइन इस पर कॉन साइड कर रहा कहा बी तक कोंसाइट कर रहा है क्यों और यहां से यहां कितने पॉइंट से होंगे इनके बीच में इन्फाइनाइट पॉइंट तो यही सारे जो पॉइंट होंगे वह आइसो प्रोफिट लाइन क्या कर रहा है इनको टच कर रहा है न तो यही सारे पॉइंट क्या देंगे इस पाइनाय जरोशन निंगे की नहीं तो इस केस में देख भी सकते हैं कि एक से ज्यादा सालुशन मिलना है ठीक है तो वह यह चीज लिखना है लिखो यह बालत थोड़ा ज्यादा हो यह अच्छा माल लो आइसो प्रोफिट लाइन प्यालल हो था अगर जो इस प्रोफिट लाइन प्यालल हो था अगर जो इस पर इधर ही खाली फाल उनता था तब ही इका इन्फाइनन मिलता क्योंकि कि दीखो जो Was रीजन का मैक्सिममम ओला देख रहा है कहां से कहां तक कंसाइट कर रहा है यहां से लेकि यहां तक यहां से लेकिने पॉयंट से इनफाइनाइट सव्यूशन तो लिखो ओई चीज पहले बना लो झाल झाल वो एजी ए लिपको आप In the graphical representation, in the graphical representation, M-O-A-B-C, in the graphical representation of given problem, of given problem, the region which is common in all regions, the region which is common in all regions, the region which is common in all regions, in all regions, that is kya hoga? Fusible region, joh sabhi region mein se, joh common region hooga, usi ko kya hoga? Fusible region, fusible region, aur is case mein fusible region kya hoga ji? Fusible region is O-A-B-C. यही हो न, O-A-B-C. अरे यह O है, यह A है, और यह क्या है? B है, और यह C है. आच्छ, ऐसे लिख दे रहा है, C. C. यह C है, और यह point मालू B का coordinate 3, 1. ठीक है, O-A-B-C. कोई दिखकर? इस Fusible region is dotted. इसको dot कर दे, ठीक है? हो गया? इस Fusible region is dotted. इस Fusible region is dotted या shaded? जो भी, shaded लखे देजेगा. नव तु फ़ाँ तु प्टिमम वालू अव फ़ाँ नव फ़ाँ नव फ़ाँ आदेगा, हाँ अअव नव फ़ाँ लखे। बढ़गा, जो नव फ़ाँ नव पइन्वाँ दॉत। हां नाव टुफाइंड उसके बाद में पहले यह बताओ यह आइसो प्रोफिट वाला समझ में आ रहा है ना कोई इकत की पहले यह चेक करेंगे जाएंगे और उसके पारलल चेक करेंगे ठीक है तो मैक्सिमुम वाले रिजन के जो टच करेगा अगर मालो हम लोग ऐसे करते जाते कहीं ना कहीं क्वार करें रहा है यह हमारा का मिला अगर हमारो अगर टたい सो यह वाली लाएन अगर इसे लाइन खीषते तो उस रिचामें यौनी लियाता सि अंधंगे कुछ नाम सबम्सक्राइए बाटा अब इसक्ता सब्सक्राइब विच्टतो फेश्ञेश्चर में जिलजाए ये आंधर करते कुछ नहीं पर खटता खाली नाम होगा maximum ये वाला maximum line ये ही तो होगा maximum वाला region देखो ये वाला ये वाला ये ठीक है ये ही वाला इसी को अगर जो काड़ता एक point पे तो क्या होता unique solution और infinite पे touch करेगा तो infinite solution चलो now to find the optimum point now to find the optimum point of feasible region of feasible region O A B C O A B C we draw the isoprophic line कौन सा isoprophic line होगा ये ही ना ये ही वाला अरे ये वाला isoprophic line होगा और इसके parallel हम लोग ड्रा की है ठीक है we isoprophic line ड्रा करने के लिए क्या करेंगे condition objective function को zero करेंगे तो लिखो we draw isoprophic line and move parallel to itself तो ये सारे isoprophic line और ड्रा करेंगे इसके parallel तो जो भी ये सारे lines होगे कैसे होगे isoprophic line होगे ठीक है and move parallel to itself move parallel to itself तीक है hmm होगया from origin from origin we observe that from origin we observe that this isoprophic line from origin from origin we observed that this isoprofit line consider with portion BC consider देखो origin से हम यह अबजर कर रहा है कि जो भी isoprofit line देखा रहा है वो BC पर क्या पूरा मैश कर रहा parallel हो जा रहा देखो इधर होगा ना यह वाला लाइन यहा हो जागा खाली BC पर ही देखो अरे यह वाला घूंग यह ना तो इधर नहीं जो भी लाइन होगा है parallel तो कहां खाली मिलेगा BC ठीक है consider with portion BC portion BC portion BC of the constant question तो क्यों डिलीट कर दी थी कौन सा क्लास में क्यों सा क्लास में किसको किस सब्जेक कर था मैं यह खळाओ कर दे है सुनो consider with portion P O O R T O I portion यह ना portion BC हो गया of the constant of the constant line of the constant line constant line कितने है दो ही है दो constant है तो दो line होंगे तो ही constant line होगे constant line which forms which forms the boundary of feasible region which forms the boundary of feasible region the boundary of feasible region okay then any point of portion BC then any point of portion BC including B and C give an optimal solution then any portion BC including B and C कोई भी portion या कोई भी point यह क्या होगा B और C के बीच का solution हो जाएगा ठीक है B वाला point भी C वाला क्योंकि यहा तक पूरा touch करेगा इधर इधर वाला नहीं है और इनके बीच कितने points है infinite point है तो infinite solution मिलेंगे तूरा गला अ कितने इनके बीच का लिच एं ऑ्टन नहीं है अर। नहीं है वाला हो गया? हो गया? लिखना हो? Since any point फिर निचे से Since any point Since any point on the line segment BC Since any point on the line segment BC including Sorry, क्या लिखे है? Since any point on the line segment BC gives the maximum value gives the maximum value क्या दे रहा? Z equal to 10 दिया ने उपर चक्के हो Z equal to 10 of the objective function of the objective function अरे भाई इस पे भी 10 मिला इस पे भी 10 मिला तो हर जगे अंटे नहीं मिलेगा चक कर लेना ठीक है? इन्फाइनाइट के लिए अल्टर्नेटिव आटमर कहां मिलेगा? Constraints देखो, objective function देखो A1 upon A2, B1 upon B2 कोई भी अगर objective function चक करना है objective function किसी भी एक constraint के अगर parallel हो जाए तो उस case में कितना solution मिल जाएगा? इन्फाइनाइड समझ में आगया? और आइसा नहीं मिलेगा तो unbounded भी मिल सकते है, unique भी मिल सकता है कोई दिक्कत? दूसरा condition, unbounded solution लिखो यह alternative optima सब को समझ में आगया ना? next unbounded solution आगया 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 alternate की भागया कुछ लिख्वाएं ते क्या unbounded solution पहले ही बता दिये तो अन्बाउंडर सलूसन यह कम मिलेगा कि देखो जब भी अब्जेक्टिफ फंक्शन जो जड है ना हम लोग प्लाट करें तो जड की वैलू क्या होता है बढ़ते जाए बढ़ते जाए कहीं कमी नहों तो उस केस में हम लोग कहेंगे कि ऐसा सलूसन क्या मिलेगा अन्बाउंड प्रड लिखो थोड़े थोड़ा सा दो तीन लाइन है लिखवा दें वैलू आफ डिशीन वैरिएबल डिशीन वैरिएबल डिशीन वैरिएबल may be increased may be increased when the value of decision variable may be increased in indefinitely indefinitely without violating violating V-I-O L-A-T-I-N-G without violating any of without violating any of any of the constraints any of the constraints the solution space bracket me physical region the solution space bracket me physical region the solution space is unable the solution space bracket me physical region is unmounded is unmounded the value of objective function in such case the value of objective function in such case the value of objective function in such case may increase may increase kiske liya increase karega for maximization kyun? may increase for maximization bracket me likhna and or sorry or likhna maximization or decrease or decrease or decrease or decrease for minimization for minimization indefinitely see thus both the solution space and objective function thus both the solution space and objective function both the solution space and the objective function values are unbounded objective function values are unbounded कुश्चन देखो अभी इस पर कुश्चन कराएंगे तभी समझ में आएगा तुम लोग करा यूज ग्राफिकल मेथड यूज ग्राफिकल मेथड आज की लेक्चर के बाद एक लेक्चर और लगेगा एल पी पी में खता हूं उसके बाद ठीक है इसलिए अच्छे से पढ़ा दे रहे हैं सारा कॉश्चन करा दे रहे हैं और तकि तुम लोग को छूटे ना कोई भी कॉश्चन ठीक है use graphical method to solve to solve the following LPP the following LPP maximize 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 यह क्या दिया है Z equal to 61 plus X2 टीक है और constraints दिया है subjected to constraints such that 2X1 plus X2 greater equal to 3 or X1 minus X2 is equal to greater than 0 X1 X2 की value क्या हो एक objective function दिया है दो constant और non-negative restriction ठीक है decision variable क्या होंगे X1 X2 सबसे पहले कुछ करना नहीं solution देखो ध्यान से कुछ करना नहीं है इसमें step first है आएसे हम लोग direct ड्रा करना है इसका दराव टीक है on changing on changing all inequalities in equation we get क्या हुआ सब में वही रहेगा बभू देखना ध्यान से क्या होगा जी 2X1 प्लस X2 इक्वाल टू 3 X1 माइनस X2 इक्वाल टू 0 यही होगा ना तो graph simple सा बना रहा है छोटा सा यहीं पर देखना ध्यान से इस केच में क्या होगा X1 माइनस X2 देखना ध्यान से negative निगेटिव वाले में भी shift होगा क्या 3 by 2 एक सेकंड X1 माइनस X2 है ना X1 माइनस X2 इक्वाल टू 0 that means क्या होगा जी X1 बराबर X2 यह क्या होगा Y बराबर X line अरे भाई X1 माइनस X2 इक्वाल टू 0 क्या होगा Y बराबर X line ना तो Y बराबर X line क्या होगा क्या दिककद यही तो होगा तो यह कौन से line होगा X1 माइनस X2 बराबर 0 ठीक है और दूसरा line क्या होगा 2X1 प्लस यह क्या होगा देखना X1 ये क्या होगा जी 3 by 2 प्लस X2 by 3 ये वाला कहां कट करेगा माल लो ये 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 तो कहां कट करेगा जी 1.5 यहां पे न और ये कहां कंट करेगा और जी और जी औरे सॐसली। पाद नहीं बह स होगा है देखा इसमें 0 को कि सद्ष फायड करेगा नहीं तो और सिर्ण को कंटेंद करेग और जेखन नहीं करेगा औरげंद का ऊपर स्अलूशन ये सुवाला लाइन पिए आपवार कंटेंग करेगा कुछ इकत और इसमें और घड़न रखों के तब भी नहीं सतिसफाइब करेगा अरे भाई सतिस्फाइब कर रहा है ग्र्एटर दने जिरो पहले बताये जब एक्स प्लस बी उइ नहीं greater danger हो तो solution upwork मिलेगा वहां से जख सकते हैं तो इसका भी solution काहां मिलेगा अप वरड तो जो इन दोनों का Фीजिबल डीजन क्या होगा जी यह होगा ना पूरा अरे यही तो होगा क्यों बना लोग रहा है और तुम लोगा ऐसे बनाना इसको थोड़ा एक मिनट इसी में लिखेए तक्या जी थोड़ा आरो ऊपर इसको बना लो के अदे मोगा हमसे तो बहुन ही नहीं रहा हम से टेडा बन जा रहा है पतान है क्यों कि बनानों कि यह वाला नहीं है ठीक है को दिखकर जो भी आम लोगों को रिजन बनाना वो फर्स्टी कॉट्रेंट बनाना है क्योंकि नॉन निगेटिव रिस्ट्रिक्शन भी तो देखना है यह क्या बताएगा पॉस्टिव एक्स एक्सिस हो रहें पॉस्टिव आएक्सिस यह एक्स वन होगा और यह एक्स टू होगा ठीक है तो लिखो अब इसके हाँ सलूशन दो दिन लाइन का लिखवा दे अपने मन से दिपांजली नहीं बना रही है खाली देख देख के छाप रही तुम पाड़ रही हो गारे पे तुमको कैसे पता है अच्छा तुम लोग तुम लोग उसरे के लिए मतलब अच्छे नहीं जाना को तुम लोग पाड़ने क्या लग दूसरे को अच्छे जाने देखू भाई क्या हो रहा है लाको बुकंपुकं तो ही आरहा है वाच्छी तुम लोग के गल्टी तुम लोगवी जाधा पड़ो ऊ-से एंड़ हम पड़ते हैं है record शित्स के अभी जाकर हें से क्रीज तो बहात जबता प्सायड हो जगड़ा ऑड़गे क्या जीत तुमसे नहीं और किसी अशों हमको लग रहा तुम्हारी साधी उधित हो गई इतना उधास लग रहा है इतना मत उधास लोग कब उधास होते हैं मतलब लड़के लोग जादा उधास होते हैं मतलब लड़के लोग जादा उधास होते हैं मतलब जादा उधास होते हैं मतलब जादा उधास होते हैं जान जा चलो इड़ा देखो, हम लड़के हैं तो हमें भाई अपने इड़ा देखो, मिटाए अब लिखो, पहले मिटावने से पहले लिखो, ग्राफ से फ्रॉम, लिखो So, from above graph it is clear that, from above graph it is clear that the feasible region is unbounded, the feasible region is unbounded, draw isoprofit line, how can we draw isoprofit line, draw isoprofit line, how can we draw isoprofit line, where wasoprofit function, objective function, so 6,1 plus x2 equal to 0, x1 upon x2 equal to minus 1 by 6, why? Yes, that's right. So, minus either shift, minus 1, where isoprofit line, and where isoprofit line? 6, where isoprofit line? The state of the state of the state of state, if we draw isoprofit line, 6 here, where isoprofit line, और यह ऐसे कुछ बनेगा ना पैरल्ल अगर जो मान लो यह कॉंटिटी 6 ले ले रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 यहां ले ले रहे 6 के कॉंटिटी और यह मान लो माइनस 1 यह मान लो 6 के है और यह स्वरी और यह क्या होगा? माइनस के यह होगा ना आईसो प्रोफिट लाइन अब इसके पैरलल खीचो पैरलल खीचोगे लेगे मैं में अगर आईसे कुछ मिलेगा इसके पैरलल खीचोगे यह जो भी मैक्सिम्म वाला देखो कोई भी पैरलल लाइन ड्रा करोगे यह तो रिजन खुद अनबाउंडेट है अन बाउंडेट है तो हर एक पोइट मतलब भी लाइन ड्रा करोगे कोई भी इसके प्राफिड लाइन तो हमेसे एक प्राफिट तो मिलेगा है कट करेगा ना तो अगर एक ईसके प्राहिचा Лईन चरेंगे इसके सल्पлю एक सलूशन उसे कितने सलूशन समझना है कि नहीं है लिखो इसको solution नहीं इसका अन बाउंड़ेट solution मिलेगा मलब बाउंड़ेट नहीं नहीं ठीक है लिखो वही चीज बता रहा है draw isoprofit line and move parallel to itself draw isoprofit line and move parallel to itself draw isoprofit line and move parallel to itself further from origin further from origin we observe that we observe that it always has some point in the region जो भी isoprofit line draw करेंगे parallel वो हम देख रहे हैं कि हमेंसा एक point feasible region का contain कर रहा है ठीक है? we observe that it always have some point it always have some point in the region of feasible solution in the region of feasible solution in the region of feasible solution करोगा करोगा तो फिजिबल रिजन का तो एक पॉइंट करेंगा तो हर एक अगर देखा जाए कितने सारे हम भूँ ड्रा कर सकते हैं ठीक है तो वही करा आइसो प्रॉफिट लाइन कुछ ना कुछ तो पॉइंट करेंगा है एक घ्र सबसक्का खुएंट करेंख तो एकर देखा क्च बgent करेंगा घ्रा कितने सारे कई अगर्या है hence z can made arbitrarily large and the problem has no finite maximum value of z and the problem has no finite maximum value of z अरे भाई जब z दिखा देखो सबसे बड़ा z की value finite मिलेगी नहीं इंफाइनट मुल्याएंगी राया बढ़ता जारा इसर बढ़ता जारा एक्स की भी बढ़ाओ इनफाइनट की तरफ वाई की वैलू इफाइनट की बढ़ तो जड़ की बढ़ाई आटमेटिक क्या जाएगी इंफाइनट तो जो Z की maximum value होगी, वो finite होगी? नहीं ना? ना? Unbounded हो जाएगा एक तो लिखो वही चीज़ी The problem are set to be unbounded solution क्या लिखे? The problem has no finite maximum value of Z हो गया Hence, problem are set to be Problem are set to have काली क्यों हो जे? Finite Maximum value आप Z नहीं चली को फिर Hence, नहीं, क्या लिखे हो अब? Problem are set to have Problem are set to have An unbounded solution An unbounded solution An unbounded solution An unbounded solution हो गया? Next ऐसे पताया बेज़े हैं जब इसमें जब भी Fitchable region unbounded मिले तो तुरंट तुम लोग भी ना कुछ सोचे समझे आइसो प्रोफिट हो ये तो मशला ही न रखो डारेट लिखो कि Z की value क्या होगा? Rapidly increase होती जा रही है तो Z की value क्या होगी? Finite तो Z की maximum value finite नहीं होगी? उस case में क्या हो जाएगा? Unbounded ठीक है? समझ में हाँ? Next No solution or infusible solution ये क्या होता? देखा नहीं है आप से 2 हो गया ना? और ये next है Next and last No solution लिखवा रहे हैं है का है रखो रहे हैं? Infusible solution Infusible solution In पहले मता रहे हैं तुम लोग को SLPP मिलेगा कि एगदम हल्वा से कर लोगे अच्छा अगदम अच्छे से Direct क्या करोगे? Graph graph करोगे हाँ? No solution चलो देखना द्यान से ये क्या होता है कि जब भी constraints लिखो when the constraints when the constraints when the constraints इसके पहले कुछ याद करो तुम लोग को solution of LPP तो कहें ते कोई भी अगर xy है ये solution होगा LPP का कब जब वो सभी constraints को satisfied करे मालो तीन constraints दिया है दो को satisfied कर रहा है तीसरे को नहीं कर रहा है तो solution होगा नहीं ना solution होने के लिए सारे constraint को satisfied करना चाहिए और इसको feasible कब बोलते थे कि जब non-negative restriction को भी satisfied कर रहा था क्यों और जब z की value maximum minimum तो क्या देगा था optimal feasible solution बोलते थे याद करो कुछ है ठीक है तो feasible solution मतलब क्या constraints को भी satisfied कर रहा और non-negative restriction को भी satisfied कर रहा तो लिखो when the constraints are not satisfied simultaneously satisfied simultaneously the linear programming problem has no feasible solution the linear programming problem has no feasible solution लगड़ा बात करना पड़ेगा तुमारे घर पे chapter का क्या नाम है बताओ linear programming problem तो जहाँ भी linear आएगा उसके आके क्या होगा programming problem है ठीक है the linear programming problem has no feasible solution समझ मैं है जब feasible solution नहीं that means क्या होगा infeasible solution तुम लोग LPP भी लिख सकते हो question देखो कले question दिये थे हुआ था जी कौन कौन लगाया था आ गया था आ रहा था किसी का इग्जेक्ट पुरह नहीं आया कोई पूछना था क्या था उंको कोई बाद में subjected to the condition यह maximize है और देखना सब subjected to the constants क्या दिया है x1 प्लस x2 की value less than 1 minus 3 x1 plus x2 की value greater than 3 x1 figure बनाओ दोनों लोग देखते हैं सभी लोग दोनों लोग कह रहा हैं कितने लोग हो जितने लोग भी हो 8-10 लोग जो भी हो figure बनाओ अच्छा और लोग कहा आज गो लोग है जानवाय में दो घंटे क्लास चलेगी तो फिर video lecture ही देख लेंगे क्यों ऐसे ऐसे हैं तुम्हारी गलती नहीं दिपांजली मेरी गलती है माइनस मुहा लिखना चाहिए ठीक है माइनस 3 x1 प्लस x2 figure ट्रा करो सभी लो तुम्हारी बहुत पित हो गया कोशन मेखो झाल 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 आना फिगार कुछ दो साइडर रिजन मिलेंगे देखो ना अरे कुछ देखो एक फिजबर रिजन उन्था एक कामान रिजन डूडो फिगार कलत बनाए हो सही बनाए हो देखो यह एकदम उसको पता है क्या सही है क्या गलत है एकदम कान्फिदेंस फूल कान्फिदेंस में है का जाल देखना है अनसे पहला क्या होगा जी? X1 प्लस X2 solution जब लिखेंगे तो पहला क्या लिखेंगे on changing all inequality as in equation तो जो equation लिखने के बाद हमको मिलेगा क्या होगा? X1 प्लस X2 इक्वल to 1 that means यह खुद क्या होगा? X1 बाई 1, X2 बाई 1 तो माल लो यह कहीं 1 है यह कहीं 1 है यह कहीं 2 है यह कहीं 2 और यह देखो यह माल लो यह कहीं 3 है यह कहीं 3 है यह X2 और यह X1 दूसरा बाला क्या मिलेगा? इसको क्या लिश सकते हैं? X1 अपान minus 1 plus X2 अपान equal to 1 minus 1 कहीं हो गए यहाँ? कोई दिक्कत? minus 1 और यह कहाँ कट करेगा? इसको और बढ़ा देते हैं तो यह पॉइंट होगा ना? यह होगा और क्या मिलेगा जी? 1-1 यह क्या होगा? 1-1 मिलाया जाया यही होगा ना? यही बन दा कुछ ना? ऐसा अब देखो यह ओर जिन को सतिस्फाइट करेगा नहीं न? यह वाला कहाँ देगा solution? उपर? बार और यह वाला जी? और यह वाला जी? और जीन की ओर solution देगा न? और यह नॉन नेगेटिव रिस्टिक्शन क्या बताता है? पॉस्टिव एकस एकसे यह वाला एकस क्या देगा? जी रो को यह अरे भाई, जो भी हम लोग का काम तो एक रिजन यह मिलेगा क्या नहीं? होगा क्या नहीं एक यह और यह यह वाला इदर देगा solution क्योंकि पॉस्टिव एकस एकसे तो इस केस में एक रिजन क्या मिलेगा? इदर क्यों? हम कोई मिली नहीं रहा है तो जो भी सारे points होँगे, वो सारे constant को तो सतिस्पाइट नहीं करेंगे तो इस केस में क्या होगा? नो-feasible solution यह infusible solution यह no solution सफाज में आया? कोई दिखकाद लिखो, उसी को लिखवा देते हैं यह कौन सा लाइन है? the line donation x1 plus x2 equal to 1 let me minus 3 x1 plus x2 equal to 3 like no from graph it is clear that from graph it is clear that 2 shaded area two-shaded area which indicates which indicates a non-overlapping which indicates a non-overlapping which indicates a non-overlapping हो गया? non-overlapping region that can be considered that can be considered as feasible that can be considered as feasible solution areas feasible solution areas हो गया? since there is no point since there is no point x1, x2 since there is no point x1, x2 which satisfied both the constraints which satisfied both the constraints ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो भी region मिल ला feasible इसका point ना यहां होगा ना यहां होगा ऐसा कोई ठीक है? अरे भाई देखो यह वाला यहां जो point होगे ओक इस constraints से आरे इस वाले से constant line से और यह वाला जो feasible region का इस constraints से तो यहां का point इस वाले constraint को satisfied करेगा? नहीं ना? और यहां का point इस वाले constraint को satisfied नहीं करेगा दीक है? तो लेखना since दीक है ले लेक ना? there is no point X1, X2 which satisfied both constraints simultaneously which satisfied both the constraints simultaneously हो गया? यह यह quanto that is no common print यह that is no common region लेके लेखना जोग नो कमान। हो गया? Hence, the problem has no solution. Hence, the problem has no solution. Or infeasible solution. Or infeasible solution. Because, ऐसा क्यों हो रहा है? कि यह जो constant है वो inconsistent है. Consistent और inconsistent याद करना? देखना याद से, बता दे रहा हैं भी. Because, हाँ, because they are inconsistent. Because the constraints, लिखो. Because the constraints, c-o-n-s-t-r-a-n-t-s. Because the constraints are inconsistent. Consistent. Consistent. हो गया? एक बार तुम लोग को हम बता दे रहे हैं. यह consistent और inconsistent कैसे चेक करते हैं. ठीक है? मिटाए इसको? यह थोड़ा सा तुम लोग भी समझ जाओगे. जो भी constants है, वो line है. अगर जो उसको equation में लिखा जाएगा तो line का equation देगा. और कैसा equation होगा? AX प्लस BY प्लस C के फॉर्म में? इदा दे. माल लो एक A1X plus B1Y plus C1 equal to 0 एक line होगा. को रिकत? यह AX plus BY equal to C1 एक line होगा. A2X plus B2Y equal to C2 एक A line है, ठीक है? तो अगर A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2. इस case में unique solution मिलता है. क्या मिलता है? यह देखना याद करना, इस case में unique solution और consistent होता है. और A1 upon A2, B1 upon B2 और C1 upon C2 की value आ जाती है. यह दोनो consistent कलाते हैं, इस case में infinite solution मिलता है. ठीक है? और last में क्या हो? A1 upon A2 is equal to B1 upon B2. इस case में no solution. समझ में आया? एक बार देख ले न, तुम लोग इंटर का है सारी चीजे. यह inconsistent है, consistent है, ऊपर तोनों वाला consistent और यह inconsistent. में ठीक्स वाले में में भी भी था. तो में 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 रेंग्स है, वालोग चेक करते थे, डिसाइड करते थे. हां तो वही चीज है ना लाइनी है ना जमेंटरी नेक्स्ट अब एक कोश्चन दे रहे हैं तुम लोग करके दिखाद होमें ठीक है दिखाद होगे एक्सरसाइज का दे रहे हैं अक्का ना यहीं यहीं गर गर से नाम लोगा तो पीट देंगे तुमनों क्विस्चन तुम लोग को जो उससे मेंटर्ड वाले से भी लगा सकते हैं और आप लोग इससे भी मैक्सिम जड़ इक्वल टू थी ऐसे एक मिनाद रूख जाओ 3x प्लस 4y और सुच थाओज़ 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 जाओज़ थाओज़ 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 थाओ जब जब एकार दोगां कि एक बार आइसो प्रोफिट वाला जो है ना बुक में जाके कल देखना बुक में सारा कॉर्णर पॉइंट से नहीं किया गया सब आइसो प्रोफिट से किया गया तो उसमें फिगर क्लियर समझ में आएगा आइसो प्रोफिट कमातलर ठीक है एक बार बुक से देखना क्योंकि बुक में ग्राफ अच्छे से बनाया है यहां ग्राफ बनने ही पढ़ आप पढ़ रहा है देखना XY में भी पूछ सकता है तो और आसान है पूछ सकता है कि अचाया आपरे सर्च में वो जो करवाएं थे तुम लोग कह रहे थे कि दू पॉइंट पे सलूशन मिल लाया है सभी लोग कह रहे थे छोड़ देना तो उस केस में अब समझ में आगे ना उसमें वहां क्या लिखेंगे कि इन फाइनाइट सलूशन मिल जाएंगा अल्टरनेटिव आप्टिमा एक्जिस्ट करेगा जहां दो पॉइंट में मिल ला था तो वहां उसी इसलिए करवाया गया है फिजबल सलूशन डूटो भाई फिजबल रिचन देखो कौन जिरो सतिस्पाइड जिरो की ओर मिलेगा कौन नहीं काजल बना रही है ठी नीचे जाना है नहीं है मतला फिर्स्टी कोईटन मेरा ना है ना नेगेटिव इस्ट्रिक्शन भी है किया ना भी इस्ट्रिक्शन खिक्शन रहर सती है हां सवयान मांटेट आएगा तो उदर क्यों चली गए इनिगेटी पे वे अपूर करनर पॉइंट है थिरी आएगा फोर काहाँ आएगा फोर के है은 एक तरी पूर के है हाँ तक होगा पुर ही होगा देखो के यह कितना दिया एक शारे ना तो अब कितने गांगे मानो कि elevated ही तुम्ह। साह सोगा हाँ तु साह सोगा schöne नहीं जों के जोंगे तेको जितना छोटा लोग उतना फीगर बड़ा बनेगा और जितना बड़ा कॉंटिटी लोग उतना छोटा फीगर बनेगा पास पास हो गया अधो कि उसके आगे भी कुछ करोंगी कुछ उसका कहीं देख रही हो बार-बार सलूशन निकालना सलूशन बताना है कि क्या होगा मैक्सिमम जैड़ तो नहीं होगा ना और जब फिजबल रिजन बाउंडेट हो गया तो उसके से बाउंडेट सॉलॉशन नहीं मिलेगा कि कॉर्णर पॉइंट जो फिजबल रिजन के कॉर्णर वाले पॉइंट्स होते हुए एक्स्ट्रीम पॉइंट बोलते हैं हाँ है सारे कॉर्नर ही तो हें कान ची सब्सक्ऩड को होता है ने रिजन आम्ना को फिजबल पॉइंट के फिजबल सालूशन क्या होता है कि कॉंस्टेंट को भी साथ इस्वाइड करे और नॉन निगेटिव इस्ट्रिक्शन को तो ऐसे है क्या है एंसर फूर पॉइंट मिल नहीं है तो थिरी तो डिसाइड ही है चारों तो मिल नहीं जी बहुत अच्छा है बहुत अच्छा अकलेश सही है बहुत अच्छा बना बहुत हाँ हाँ बस यही तो चार पॉइंट तो है इसका भी पता है इसका कोडिनेट क्या होगा टू फिफ्टी जिरो इसका वन एंडेट जिरो निकाल नहीं है इसी चेक कर लो दीपांजली तुम को नहीं समझ में आ रहा है और घर पर जाओ हलो पूरी खाने तुम अभी समझ लो समझा दो तुम जाद तुम जी अम्मृता से समझ लेंगा तुम्हारे फ्रेंड कौन है उसे समझ लो एक बार वीडियो लेक्षर देखो तुम, तुमको कही से समझाया जाया, देखो सबकार लेजा, अब आज सब खताम आप, कोश्चन जाके सब लोगो इक साथ, और क्या है, मैक्सिमम एक ही वैलू मिलेगी ना, इस पे, चार कॉर्मर पॉइंट पे, इधर देखो, तुम कहां कहां कनफीज हो रही हो, कोश्चन, एक्सरसाइज का कोश्चन, सभी लोग कोश्चन नंबर वन से लेके 20 तक ट्राइ करिएगा, 1, 2 तो डिफिनेशन है, 1, 2, 3, 1, 2, 3 डिफिनेशन है, तो 4 से लेके 20, ठीक है, एक्सरसाइज का, और, 21 से लेके 25 तक, बचा कितना, 26 से लेके 29, यह भी हम पढ़ाएंगे, जब पढ़ाएंगे तब यह तीन कोश्चन, तो आप लोग अब इतना हमोर्ग है, कि 4 से लेके 20 के बीच में, एक्सरसाइज के कोश्चन करिए, और 21 से लेके 25, जो नहीं है, हम करवाएंगे, ठीक है, जो तुम लोग करो, और जो नहीं है, उसको टिक करके रखे रहा हो, ठीक है, उसको तुरनत ग्रूप में मैसेज करो या कहीं भी हम सॉल्प करेंगे, ठीक है, ठीक है, 26 से लेके 29, यह क्या होगा, यह वाला जो कुश्चन है, यह भी पढ़ाएं नहीं है, टॉपी पे, इस पे कराएंगे, तो सब का आया एंसर, तो सलूशन आइंसर क्या है जी इसका, एक्स बराबर क्या आया, एक्स बराबर क्या आया, और जेड बराबर कितना आएगा, यही सलूशन होगा, इस प्राबलम का, एक्स बराबर, 400 y बराबर 0 and z बराबर क्या होगा 1200 सबको समझ में आया कि नहीं क्या तुम लोग खुद से किये वो बहुत अच्छी बाते कर लिए क्यों तुमको क्या confusion है तुम कहा unbounded graph से unbounded होगा नहीं न दो बार value से मिली नहीं न तो isopro क्या बोलते हैं isoprofit line कौन सा point point दिखा बताओ इसमें ग्राफ में अपने हाँ तो जब आइसे प्रोफिल लाइन ड्रा करोगी न तो कोई ऐसा पहला नहीं खाली इसी को कट करेगा ऐसे ऐसे करोगी एक ही point वो कट करेगा उसी को ठीक है तो जब unique point पे touch करेगा इंटरसेट करेगा तो क्या होगा unique solution तो वहाँ से भी देख सकते हैं चलो कल डाइनमिक चलेगी